Hello welcome guys, स्वागत है आपका हमारे एक और नई मेट्रो अपडेट में। तो आज की अपडेट होने वाली है galla mandi से लेकर के jhakarkati metro station तक की। दोस्तों बहुत सारे मेजर चेंजमेंट इस रूट में बहुत जल्दी जल्दी हो रहे हैं, तो उनकी ग्राउंड रिपोर्ट लेकर के आज हम आपके लिए आ गए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये जो आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये लास्ट पिलर है ऑरेंज लाइन का, साउथ जोन का ये लास्ट पिलर आता है ऑरेंज लाइन का। इसके आगे कोई भी मेट्रो का पिलर नहीं है। तो हमारे वीडियो यहाँ से शुरू करने का मकसद सिर्फ इतना सा रहता है कि हम ऑरेंज लाइन के एंड से लेकर के आपको सेंटर तक दिखाना चाहते हैं, यानी कि jhakarkati metro station तक दिखाना चाहते हैं। और ये एक लौता ऐसा रूट है जिसमें बहुत सारे चेंजमेंट डेली हो रहे हैं और हमारे वीडियो लाने का मकसद यही है कि इतने सारे चेंजमेंट को एक साथ संजो करके आपको दिखाया जा सके। तो दोस्तों आगे जो आप देख रहे हैं वो आने वाला है नौबस्ता का मेट्रो स्टेशन। ये भी आप देख सकते हैं बहुत ज़्यादा ही बदल गया है और इसमें काम बहुत तेज़ी से चल रहा है। हम इसकी इमेज भी आपको दिखा देते हैं। तो दोस्तों 5 किलोमीटर लंबे बारा देवी से लेकर के नौबस्ता एलिवेटेड सेक्शन के सभी स्टेशनों के प्लेटफॉर्म बनकर के तैयार हो चुके हैं। प्लेटफॉर्म लेवल की ढलाई पूरी होने के साथ साथ छत और तकनीकी कक्षों का निर्माण कार्य जारी है। तो अभी जो आप अपनी स्क्रीन पर व्यू देख रहे हो ये है नौबस्ता का मेट्रो स्टेशन। आप इधर इसमें देख सकते हो सीढ़ियां हैं, ये सीढ़ियां यहाँ पर जाने के लिए हैं और दूसरी सीढ़ियां वहां से स्टेशन से नीचे उतरने के लिए हैं, वो भी हम आपको दिखाते हैं। वो ये हैं, इनमें अभी काम जारी है, अभी इसमें काम चल रहा है। जो जाने वाली सीढ़ियां हैं उनका काम लगभग लगभग खत्म हो चुका है, पूरा हो चुका है। हम इसको आपको और थोड़ा करीब से दिखाते हैं। और ये वहां से उतरने वाली सीढ़ियां, जब आप स्टेशन से आएंगे तो इन सीढ़ियों से उतरेंगे, इनका काम अभी बाकी है। अब आपको हम व्यू दिखा देते हैं स्टेशन के नीचे का कि स्टेशन के नीचे का काम क्या क्या चल रहा है। तो इधर आप देख सकते हैं, मेरे ख्याल से लिफ्ट का काम अभी भी यहाँ पे जारी है। और दोस्तों जो मेन काम है वो तो चल रहा है स्टेशन के ऊपर, यानी कि जो ऊपर पे फर्स्ट फ्लोर पे स्टेशन बना हुआ है वहां पे चल रहा है। नीचे का काम हमें लगभग लगभग पूरा नजर आता है। स्टेशन से थोड़ा दूर जब निकलते हैं हम हंसपुरम बम्बा की तरफ, तो ये काम हमको बीच बीच में देखने को मिल जाता है। यहाँ पर दोस्तों पहले ग्रीन बेल्ट यानी कि डिवाइडर जो बने होते हैं बीच में वो नहीं हुआ करते थे, अब यहाँ पर वो भी हैं और बनाए जा रहे हैं। यहाँ पर जो रोड पर हमीरपुर रोड पे जो कट हुआ करते थे बीच बीच में, वो अब नहीं है। तो दोस्तों अब इसी रूट के दूसरे मेट्रो स्टेशन यानी कि बौद्ध नगर मेट्रो स्टेशन की तरफ अब हम आपको ले चलते हैं और वहां की अपडेट देते हैं कि वहां क्या क्या काम चल रहा है। तो दोस्तों इस वक्त जो आप स्टेयर देख रहे हैं यानी कि जो सीढ़ियां देख रहे हैं ये बौद्ध नगर मेट्रो स्टेशन की, और यहाँ पर बीच में डिवाइडर अभी यानी कि ग्रीन बेल्ट बन करके तैयार नहीं हुआ है। और आप ये देख सकते हैं स्क्रीन में ये बौद्ध नगर मेट्रो स्टेशन है, इसका भी नीचे का काम पूरा फिनिश हो चुका है। नीचे ऐसा सिर्फ कोई काम बाकी नहीं दिखाई देता है सिवाय ग्रीन बेल्ट के। यहाँ पर और भी कोई काम समझ में नहीं आता है। और बाकी जो थोड़े बहुत काम बचे हुए हैं वो यहाँ पर करवाए जा रहे हैं। जैसे कि ये आप देख सकते हैं, ये ऊपर प्लेटफॉर्म की छत तैयार करने के लिए ले जाया जा रहा है, क्योंकि यहाँ भी ऊपर स्टेशन में प्लेटफॉर्म की छत तैयार करी जा रही है और स्टेयर वगैरह तैयार किए जा रहे हैं। तो दोस्तों बौद्ध नगर मेट्रो स्टेशन से जब हम आगे बढ़ेंगे बसंत विहार मेट्रो स्टेशन की तरफ, तो बीच में हमको ये ग्रीन बेल्ट का काम देखने को मिल जाता है, जहां पर कहीं कहीं पे ग्रीन बेल्ट की ढलाई अभी भी की जा रही है। जो पहले कट छोड़े गए थे उनकी ढलाई करी जा रही है। ऊपर का कुछ काम रह गया है वो किया जा रहा है। और दोस्तों अब अपनी स्क्रीन पर अगर आप सामने देख रहे हैं तो अगला मेट्रो स्टेशन है बसंत विहार का मेट्रो स्टेशन। अब उसको थोड़ा सा करीब से हम आपको दिखाते हैं। जाम से जूझ रहा है बसंत विहार, देखिए नीचे जाम लगा हुआ है, ऊपर यहाँ स्टेशन का काम जो है चल रहा है और नीचे यहाँ पर बारिश की वजह से जो गड्ढे हो गए रोड में, जेसीबी से इनकी भराई भी फटाफट से करवाई जा रही है। तो दोस्तों जाम से परेशान होकर के हम लोग निकल चुके हैं आगे और ये आप देख रहे हैं बसंत विहार का ही मेट्रो स्टेशन है। इसमें भी स्टेयर वगैरह का काम सब खत्म हो चुका है, ये आप देख सकते हैं। कई कई जगह जो है अभी यहाँ पर बनना बाकी है, लेकिन लगभग लगभग पूरा हो चुका है। अब हम जाते हैं नौबस्ता बाईपास की तरफ। आप अपनी स्क्रीन पर जो देख रहे हैं ये है नौबस्ता का बाईपास और ये बाईपास पे ही पिलर खड़े हुए हैं। यहाँ पर साइड में आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों थोड़ा सा काम यहाँ पर ग्रीन बेल्ट का रह गया था, तो ऐसा लगता है उसको करके यहाँ पे खत्म कर दिया गया है। अब सामने आपके आ गया है नौबस्ता का बाईपास। अब आप जो अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं हम नौबस्ता बाईपास को क्रॉस कर रहे हैं और इसके आगे की क्या अपडेट है ये हम आपको देते हैं। दोस्तों नौबस्ता बाईपास को क्रॉस करने के बाद हमें एक ही चीज़ सबसे खूबसूरत दिखाई देती है, वो है पौधारोपण। जिस तरीके से यहाँ पर पौधे लगाने की तैयारी करी गई है और जिस तरीके से पौधे लगा करके यहाँ पर तैयार किए गए हैं, आप देख सकते हैं पौधे यहाँ पर निकलने लगे हैं। जो भी पौधे लगाए हैं वो सारे पौधे सुरक्षित हैं। तो दोस्तों इस रूट पर हमको आगे मिलेगा किदवई नगर मेट्रो स्टेशन और उसके पहले जो हम पीछे आपको दिखा चुके हैं क्या है। तो इस वक्त हम हैं मौरंग मंडी चौराहे पर। यहाँ पर आपको पिलर खड़े हुए देखने को मिल जाएंगे और साथ ही साथ जो है ग्रीन बेल्ट देखने को मिल जाएगी, जो कि मेट्रो द्वारा बनाई गई है, यूपीएमआरसी द्वारा बनाई गया है इस ग्रीन बेल्ट को और इसकी देख रेख भी यूपीएमआरसी के द्वारा ही की जा रही है। आप देख सकते हो इस पूरी रोड में आपको खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलेगा आगे चल करके जब ये पौधे बड़े हो जाएंगे। तो दोस्तों अब हम आ चुके हैं किदवई नगर मेट्रो स्टेशन। जैसा कि आप अपनी स्क्रीन में देख रहे हैं, सामने जो आपको स्टेशन दिखाई दे रहा है वो किदवई नगर मेट्रो स्टेशन है। इसमें आप देख सकते हैं ऊपर छत जो है अभी इसका काम चल रहा है, अभी छत का काम इसमें पूरा नहीं हुआ है, उसको भी बहुत ही जल्द पूरा कर दिया जाएगा। दोस्तों इस पूरे रूट में मुझे एक खास बात दिखी, ये आप देख सकते हैं छत बनाने के लिए ऊपर जो है एंगल और मटेरियल यहाँ पे पड़ा हुआ है, उससे छत का निर्माण किया जाएगा।
तो दोस्तों इस पूरे रूट में मुझको एक खास बात दिखी है, वो है यहाँ के काम में तेजी। इतनी तेजी से यहाँ पर काम देखने को मिल रहा है कि ऐसा लग रहा है कि इसको इस वर्ष के अंत तक जो है चलाने का पूरा प्रयास मेट्रो कर रहा है। देखिए यहाँ से भी जो सीढ़ियाँ हैं वो बना करके तैयार करी जा रही हैं और सेकंड सीढ़ियाँ जो बगल में है इसके वो भी लगभग लगभग बन करके तैयार हो गई हैं। ये जो व्यू आप देख रहे हैं ये किदवई नगर मेट्रो स्टेशन का है, ये आप देख सकते हैं। ये सीढ़ियाँ यहाँ पर बन करके तैयार हो चुकी हैं और बगल में जो सीढ़ियाँ थी वो यहाँ पे निर्माणाधीन है। अब दोस्तों हम आपको चले चलते हैं बारादेवी मेट्रो स्टेशन की तरफ। सामने जो आपको दिखाई दे रहा है वो बारादेवी मेट्रो स्टेशन है। इस पूरे रूट में सबसे पहले इसी स्टेशन की छत का निर्माण किया गया था। जैसा कि आप देख सकते हैं ऊपर जो है ऑरेंज कलर के जो एंगल लगाए गए हैं वो इसकी छत है, जिसमें अभी टीन की चादर वगैरह जैसे आपने देखा है आईआईटी से मोती झील के रूट में सारे स्टेशनों की छत बनी है, उसी तर्ज पे यहाँ पर भी इन स्टेशनों की छत को बना करके तैयार किया जाएगा। तो ये है दोस्तों बारादेवी मेट्रो स्टेशन और ये माँ बारादेवी मंदिर। तो इस मेट्रो स्टेशन पे नीचे सारा काम मेरे ख्याल से लगभग लगभग खत्म हो चुका है। यहाँ तक कि ग्रीन बेल्ट में मट्टी भी पड़ चुकी है पौधे लगाने के लिए। इसमें बस पेंटिंग वगैरह का काम जो है वो बाकी है, पौधे लगाने का काम बाकी है। नीचे उधर जो है सीढ़ियों की ढलाई हो रही थी वो भी लगभग लगभग पूरी हो चुकी है, सीढ़ियाँ भी बन करके तैयार हो चुकी हैं। साइड में जो अगर आप देखते हैं ये व्यू आप देखिए, यहाँ पर लगभग लगभग तैयार हो चुका है। तो दोस्तों यहाँ पर एक साइन बोर्ड भी लगा हुआ है। अब इस वक्त जो केवल हल्के वाहन का ये रास्ता है, बड़े वाहन यहाँ से नहीं अंदर जा सकेंगे, यानी कि बारादेवी से जब जूही की तरफ जाना होगा तो बड़े वाहन नहीं जा सकेंगे। तो दोस्तों अब आगे जब बढ़ते हैं वहाँ से आप देख सकते हैं ग्रीन बेल्ट में यहाँ पर ये इस तरीके के कांटों के जो लोहे के तार होते हैं वो यहाँ पर लगाए गए हैं ग्रीन बेल्ट की सुरक्षा के लिए, जो कि सिर्फ अभी यहीं तक लगे हुए हैं, आगे तक लगना अभी बाकी है। और हम बढ़ रहे हैं जूही की तरफ और आपको आगे की अपडेट देते हैं। उससे पहले दोस्तों हम आपसे एक रिक्वेस्ट करते हैं कि अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है और अगर आपको हमारी मेहनत पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर लीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो दोस्तों यहाँ आप देख रहे हैं कि ये पिलर जो है नीचे झुक रहा है, वो इसलिए झुक रहा है क्योंकि यहाँ से मेट्रो को अंडरग्राउंड होना है। तो दोस्तों अब जूही स्थित स्वदेशी कॉटन मिल से Kanpur central के बीच मेट्रो ट्रैक की सुरंग बननी शुरू हो गई है। इसके लिए डाउन लाइन पर मेट्रो टनल बोरिंग मशीन विद्यार्थी की लॉन्चिंग कर दी गई है। यह कॉरिडोर फर्स्ट का आखिरी भूमिगत चरण 2.40 किलोमीटर का होगा। इसी रूट में अप लाइन पर आजाद टनल बोरिंग मशीन पहले से काम कर रही है। विद्यार्थी की लॉन्चिंग के बाद दोनों लाइनों पर काम तेज हो गया है।
अब अप लाइन का आज़ाद टीबीएम प्रारंभिक ड्राइव पहले ही पूरी कर चुकी थी। अब बैकअप सिस्टम यूनिट से जुड़ जाने के बाद इसका मुख्य ड्राइव आरंभ हो गया है। निर्माणाधीन टनल में रिंग सेगमेंट मशीन तक पहुंचाने और उल्लंघन के बाद मिट्टी को बाहर लाने के लिए लोको पायलट का प्रयोग भी शुरू कर दिया गया है। तो ये थी दोस्तों हमारे जूही की अपडेट। और अब हम आगे बढ़ते हैं ट्रांसपोर्ट नगर की तरफ। तो दोस्तों ट्रांसपोर्ट नगर हम नहीं जा पाएंगे क्योंकि वहां पर पानी भरा हुआ था, बारिश की वजह से काफी कीचड़ था और रास्ता बंद था। तो इसलिए हम आपको ले चलते हैं डायरेक्ट jhakarkati metro station और आपको दिखाते हैं jhakarkati metro station, वहां का क्या वर्क चल रहा है, क्या ग्राउंड रिपोर्ट है, ये हम आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों आप अपनी स्क्रीन पर सामने देख रहे हो ये दो मंजिला jhakarkati metro station जो कि काफ़ी बड़ा है। अब हम यहाँ पर इसमें चलते हैं, आपको दिखाते हैं यहाँ पर क्या काम चल रहा है और क्या अपडेट है यहाँ की। तो यहाँ पर भी दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर भी पानी भरा हुआ है क्योंकि बारिश इधर काफ़ी हो रही है। और सामने आप साइड में देख रहे हो ये आपको jhakarkati metro station देखने को मिल जाता है जो कि बन करके लगभग लगभग यहाँ तैयार हो चुका है। स्टेशन पर सिर्फ अंडरग्राउंड का काम अभी चल रहा है। तो दोस्तों यहीं तक की थी हमारी आज की अपडेट। आपको कैसी लगी हमें जरूर बताइएगा कमेंट करके। और अगर अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिएगा। हम ऐसी मस्त अपडेट आपके लिए लेकर आते रहेंगे। तब तक के लिए बाय बाय।